अस्सलाम वालेकुम, मैं सबा foreign medical admissions की educational advisor. उम्मीद करती हूँ आप सब उम्मीद करती हूँ आप सब आज की इस वीडियो में मैं उम्मीद करती हूँ आप माल्टा की यूनिवर्सिटी इंटरनेशनल यूरोपियन यूनिवर्सिटी के बारे में। वीडियो में आगे चल के मैं आपके साथ डिस्कस करूँगी कि जो यूनिवर्सिटी है वो कहाँ पे लोकेटेड है, सेकेंडली यूनिवर्सिटी में जो है वो क्या क्या फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं, उसका इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, हॉस्टल क्या है और उसके जो मेस है उसकी क्या डिटेल है। तो उम्मीद करूँगी आप वीडियो को स्किप नहीं करेंगे, वीडियो को एंड तक लाजमी देखेंगे। International European University Malta campus ये ब्रोमला में लोकेटेड है। ये एक ब्यूटीफुल सिटी है। यूनिवर्सिटी के इंफ्रास्ट्रक्चर की बात की जाए तो काफ़ी अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर है यूनिवर्सिटी का। डिजिटल लाइब्रेरी अवेलेबल है स्टूडेंट के लिए, जिसके कैंपस ओपन है पोलैंड और माल्टा में भी। यूक्रेन की वार के बाद वन ऑफ द फर्स्ट ये प्रायोरिटी है इंटरनेशनल स्टूडेंट के लिए कि वो माल्टा और पोलैंड के कैंपस को चूज़ करते हैं फॉर MBBS, MD और BDS प्रोग्राम। बात की जाए international European university Malta campus की तो वहाँ पे स्टूडेंट्स के लिए लेटेस्ट इक्विपमेंट्स अवेलेबल हैं कि वो अपनी प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। अब थोड़ा सा डिस्कस करते हैं हॉस्टल्स को। तो बेसिकली जो हॉस्टल हैं वो मेल और फीमेल स्टूडेंट्स के लिए सेपरेट हॉस्टल्स हैं। हॉस्टल में जो फैसिलिटीज़ हैं वो तमाम फैसिलिटीज़ स्टूडेंट्स को दी जा रही हैं, जैसे कि hot and cold water, hostel की जितनी भी आपको ज़रूरियात होती हैं वो इजीली अवेलेबल हैं स्टूडेंट्स के लिए। बात की जाए मेस की तो मेस में भी good quality of food available है। International European University Malta campus में जो स्टूडेंट को कोर्सेज पढ़ाए जाते हैं वो इंग्लिश लैंग्वेज में कोर्सेज पढ़ाए जाते हैं। टीचिंग स्टाफ की बात की जाए तो एक्सपीरियंस टीचिंग स्टाफ अवेलेबल है स्टूडेंट के लिए। जो यूनिवर्सिटीज़ हैं वो Pakistan Medical and Dental Council, Medical Council of India में लिस्टेड हैं, डिग्री में लिस्टेड हैं। डिग्री है वो यूरोपियन कंट्रीज़ में एक्सेप्टेबल है, यानी यहाँ से स्टूडेंट MBBS, MD और BDS करने के बाद किसी भी यूरोपियन कंट्री में अपने कैरियर को परस्यू कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैंने आपके साथ डिस्कस किया माल्टा की यूनिवर्सिटी इंटरनेशनल यूरोपियन यूनिवर्सिटी के बारे में। काफ़ी पॉइंट्स मैंने आपके साथ डिस्कस किए। मैंने आपके साथ डिस्कस किया कि जो यूनिवर्सिटी है वो कहाँ पे लोकेटेड है, उसका इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, मैंने हॉस्टल को डिस्कस किया, मेस को भी डिस्कस किया। मज़ीद ऐसी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियोस को लाइक करें और हमारी वीडियोस को शेयर करना ना भूलें। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।